कि पति-पत्नी के क्लेश का एक कारण यह समझ में आता है, जब पत्नी अपनी माँ के सलाह अनुसार चलती है। आप अपनी तरफ भी देखिए पतिदेव जी, आप भी अपनी माँ की सलाह अनुसार चल रहे हैं। दोनों तरफ से ताली दोनों हथेलियों से बजती है, इसका याद रखिएगा। और यह बिल्कुल स्वाभाविक है। माँ ने, पिता ने, परिवार के अन्य लोगों ने जैसी कंडीशनिंग बचपन में की है, उससे आपका अवचेतन मन, सबकॉन्शियस माइंड निर्मित हुआ है। ठीक यही घटना पत्नी के साथ हुई है। वह जिस परिवार में बड़ी हुई, जहाँ उसका पालन पोषण हुआ, स्वाभाविक रूप से उसके माता-पिता का, परिवारजनों का, शिक्षकों का प्रभाव उसके मन पर पड़ा। अब ये दो लोग 25 साल की उम्र में कि 30 साल की उम्र में आपस में विवाह के बंधन में बनते हैं। तब तक इनका मन, इनका अहंकार पूरी तरह परिपक्व हो चुका, मैच्योर हो चुका। रिजिडिटी आ गई, फ्लेक्सिबिलिटी लगभग समाप्त हो गई। जितनी छोटी उम्र में फ्लेक्सिबिलिटी होती है, वैसी फिर बड़ी उम्र में नहीं रहती। प्रौढ़ होते होते व्यक्ति और रिजिड हो जाता है, वृद्ध होते होते तो बिल्कुल ही टस से मस नहीं होता। उसकी जो धारणाएं बन चुकी हैं वह उसी के अनुसार जीता है, नया कुछ भी नहीं सीखता। छोटे बच्चे के पास बहुत लर्निंग कैपेसिटी, सीखने की क्षमता होती है। उम्र बढ़ने के साथ साथ वह क्षमता कम होती चली जाती है। पुराने ज़माने में बाल विवाह हुआ करते थे। छोटी उम्र में जब मन बड़ा फ्लेक्सिबल था, अभी पूरा बना नहीं था, बनने की प्रोसेस में था, तब दूसरे परिवार में लड़की पहुंच गई। फिर उसने वहां के सिस्टम को अडॉप्ट कर लिया। ज़्यादा आसान था कि वहाँ पति-पत्नी ज़्यादा सुखपूर्वक रह पाएंगे शांति के साथ, बिना क्लेश के। आधुनिक परिस्थिति में कोई 25-30 साल तो पढ़ाई लिखाई में ही बीत जाते हैं। उसके बाद आर्थिक रूप से दोनों इंडिपेंडेंट हो जाएं, तब विवाह की बातचीत शुरू होती है। मन पूरी तरह निर्मित हो चुका, जैसा बनना था बन चुका। अब इसमें कोई हेर फेर बहुत मुश्किल है। अब नए परिवार में जाके उसके अनुसार ढलना करीब करीब असंभव है। तो पहले तो इस बात को समझिए, और विशेषकर मोबाइल, इंटरनेट इत्यादि की ईजाद के बाद जहाँ पे कि आपस में कनेक्शन लगातार बना हुआ है। आपकी पत्नी अपने मायके वालों से करीब करीब रोज बातें कर रही है, ससुराल की हर बात वो अपनी माँ को बता रही है, भाई को बता रही है, भाभी को बता रही है, और वहाँ से सलाह मिल रही है। पुराने ज़माने में ये भी संभव नहीं था। लड़की की शादी होकर चली गई, शुरुआत में साल में दो बार तीन बार आएगी मायके, चार पाँच छः साल बाद और कम होता जाएगा आना, बाद में फिर सावन के महीने में बस साल में एक बार दो चार दिन के लिए आए। तब उसका मन स्वीकार कर लेता था कि ससुराल ही मेरा असली परिवार है, अब यही मेरा घर है। पुराने से डिसआइडेंटिफिकेशन हो जाता था। आज के युग में यही भी नहीं हो रहा। एक तो तीस साल जिस घर में रही है वहाँ से पूरी तरह वो आइडेंटिफाइड है। वहाँ जो शिक्षा संस्कार उसको मिले, जो आदतें पड़ गई, वो उन्हीं आदतों के अनुसार अब जिएगी और उस परिवार से उसका लगातार संबंध बना हुआ है, रोज बातचीत हो रही है। तादाद में टूटना भी बहुत मुश्किल है। एक नई प्रकार की समस्या आधुनिक युग में दाम्पत्य जीवन झेल रहा है। तो आपका कहना सही है, काफ़ी मामले तक, काफ़ी हद तक, कि पत्नी अगर अपनी माँ के कहने से चल रही है तो बहुत मुश्किल होगा, वो नए परिवार में बिल्कुल ही समायोजित नहीं हो पाएगी। लेकिन इसी को आप दूसरे ढंग से देखना, पति भी अपनी माँ के कहने से, अपने पिता के कहने से, बचपन में जैसा उन्होंने सिखाया पढ़ाया है उसके अनुसार वो भी चल रहा है, उसके लिए भी झुकना बहुत मुश्किल है। मुझे तो ऐसा लगता है अगर दाम्पत्य जीवन को सुख शांतिपूर्ण करना है, हमें वापस सोचना होगा कि क्या बाल विवाह उचित था। उसके बिना निरंतर क्लेश चलता रहेगा। दोनों के अहंकार घनीभूत कंडेंस्ड हो चुके हैं, इसके बाद उनका मिलना हुआ है। अब कोई कंप्रोमाइज करने तैयार नहीं, कोई झुकने तैयार नहीं, वो लचीलापन समाप्त हो गया। इस बात पर थोड़ा गौर करना। बाल विवाह के ज़माने में लोग ज़्यादा सुखी रहते थे, ज़्यादा शांतिपूर्वक रहते थे, क्योंकि जिस माहौल में जीना है वहीं पे धीरे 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 बड़े हुए संग साथ, एक सी आदतें पड़ गईं, एक सा खाना पीना, एक से कपड़े, रुचि रुझान, उठना बैठना, सोना जागना, सब में समानता आ गई।
बड़ी उम्र में ये संभव नहीं है। रुचि रुझान पक्के हो चुके हैं, पसंद नापसंद फिक्स्ड हो चुकी हैं, उसमें कोई परिवर्तन अब नहीं हो सकता। अब दूसरे के अनुसार ढलना बहुत मुश्किल है। तो इसका दोष केवल पत्नी को ही मत दीजिए, इसका दोष आप स्वयं पे भी लीजिए। आप भी ढलने को राजी नहीं हैं। अगर आपको ससुराल में जाके घर जमाई बनकर रहना पड़े तो आपको नानी याद आ जाएगी, माँ ही नहीं नानी याद आ जाएगी। वहाँ का रंग ढंग अलग है, वहाँ की संस्कृति अलग है। फिर आज के युग में अंतर्जातीय विवाह होने लगे, दोनों के कल्चर बिल्कुल अलग-अलग थे, बहुत मुश्किल है इनका एडजस्ट हो पाना। मैं बहुत से अंतर्राष्ट्रीय विवाह वालों को भी जानता हूँ, बड़ी दुर्गति हो जाती है। इतना डिफरेंस है कि कुछ समायोजन संभव ही नहीं लगता। एक सज्जन को मैं जानता हूँ, जर्मनी की उनकी पत्नी है, वो स्वयं भारतीय हैं। उनकी पत्नी पहली बार अपने ससुराल में आई, शादी हुए तो दो साल उनके हो चुके थे। अब ससुराल छोटे गांव में है, वहां आके उनकी पत्नी बाहर बैठ गई कुर्सी पर, सिगरेट पीने लगी। भारी हंगामा हो गया, पूरे गांव में खबर फैल गई। अब उस महिला को समझ में ना, इसमें कौन सी विचित्र बात है भाई, बहुत मुश्किल है एडजस्ट कर पाना। वो फिर दोबारा कभी आई ही नहीं कि मेरे आने सब लोग इतने दुखी और परेशान हो गए। उसको समझ में नहीं आ रहा इसमें है क्या, मामला क्या है। एक दूसरे को समझना ही संभव नहीं है। सबकी कंडीशनिंग अलग अलग है। मैं नहीं कह रहा कि सिगरेट पीना अच्छा है कि बुरा है, सिर्फ अलग अलग दो बातें हैं। एडजस्ट होना बहुत मुश्किल है। पुराने ज़माने में जब एक ही जाति में शादी होती थी तो वो कल्चर काफ़ी कुछ मिलता जुलता था, खान पान, रहन सहन, घर की व्यवस्था, सोशल इकोनॉमिकल स्टेटस, काफ़ी समानताएं होती थी। उसमें ढलना बड़ा आसान था और छोटी उम्र में ढलना आसान था। आज मुश्किल है।